हेलो बच्चों, बच्चों आज हम लोग बात करेंगे Moving coil Galvanometer की। ये देखिए मैंने हेडिंग भी डाल रखी है Moving coil Galvanometer, और इसका एक बेसिक डायग्राम बना दिया है आपके लिए। इसकी चर्चा शुरू करने से पहले, क्योंकि बड़ा हॉट टॉपिक रहता है बच्चों में, कई बच्चों को समझ में नहीं आता Galvanometer क्या है, Galvanometer से एमीटर या वोल्टमीटर कैसे बनाते हैं, ये सारी चर्चा हम लोग इसी वन शॉट वीडियो में करने वाले हैं। Galvanometer खुद काम कैसे करता है, उसको वोल्टमीटर या एमीटर में तब्दील करना है, चेंज करना है, तो कैसे हम चेंज करेंगे, तो बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए, पसंद आने वाला है आपको। आगे बात करते हैं, देखिए कि Galvanometer क्या करता है, व्हाट इज दिस, ये डिवाइस हमारे लिए क्या कर सकता है। तो ये डिवाइस मैं कुछ बातें बताता हूं, नोट भी कर देता हूं एक एक शब्द जिससे बात पकड़ पाए। इस Galvanometer की जो कहानी है बेटा, वो Galvanometer हमारे लिए करंट का डिटेक्शन करता है, डिटेक्शन एंड मेजरमेंट, मेजरमेंट यही लिख देना चाहिए, बाद में हटाना पड़ेगा ये, मेजरमेंट ऑफ करंट। अब यहां पर देखिए मैं एक छोटा सा गैप दिया है, क्यों दिया है भी बताता हूं आपको। अब आपके दिमाग में ये सवाल उठना बड़ा नॉर्मल है, ऑब्वियस है कि साहब हमारे पास तो एमीटर था, तो Galvanometer क्यों पढ़ा रहे हैं सर आप, क्योंकि हम करंट तो मेजर कर लेते हैं एमीटर से। तो साहब क्या होता है कि Galvanometer या Galvanometer है तो एमीटर की जरूरत क्या है भाई? अगर Galvanometer है वो करंट मेजर कर सकता है, ये ज्यादा बात समझ में आती है, तो हम एमीटर क्यों बनाते हैं भाई? तो इसलिए बनाते हैं कि जो Galvanometer है वो हाईली सेंसिटिव डिवाइस है। हाईली सेंसिटिव होने का मतलब क्या है कि केवल ये स्मॉल करंट्स को नाप सकता है। तो ये क्या करेगा, डिटेक्शन करेगा कि किसी सर्किट में करंट है कि नहीं, करंट फ्लो कर रहा है तो उसकी नीडल हिलेगी, मार्कर हिलेगा, और कितनी करंट है इसको भी नाप सकेंगे। लेकिन इसके साथ एक इशू है कि ये छोटी करंट्स को ही, यानी कम वैल्यू की करंट्स को ही मेजर कर सकता है। ज्यादा करंट अगर आप इसमें भेज देंगे तो Galvanometer फूंक जाएगा, जल जाएगा, इसलिए हमको एमीटर की जरूरत पड़ती है। चलिए साहब दूसरा पॉइंट समझते हैं कि आखिर इसका प्रिंसिपल क्या है, what is the principle of this galvanometer. ठीक, तो इसको मैं थोड़ा आगे ले चलता हूं, फिर से इसको हटा के फिर बताऊंगा आपको। तो प्रिंसिपल की बात करें तो Galvanometer का प्रिंसिपल क्या होता है? Galvanometer का प्रिंसिपल होता है कि जब किसी करंट कैरिंग, जब हम लोग किसी करंट कैरिंग, इसको शॉर्ट में सीसी लिख देना चाहिए था, करंट कैरिंग कॉइल को जब हम मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करते हैं, मैं सेंटेंस कंप्लीट नहीं करूं, जब किसी करंट कैरिंग, कीवर्ड्स लिख रहा हूं, जब किसी करंट कैरिंग कॉइल को किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लिख देना चाहिए, जो आपने पढ़ा है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में जब हम प्लेस करते हैं तो वो कॉइल अपने ऊपर एक टॉर्क महसूस करता है। ये सारे कीवर्ड्स लिख रहा हूं। टॉर्क महसूस करता है, दिस इज दी, और वो टॉर्क की वजह से रोटेट करता है, घूमता है। यही इसका प्रिंसिपल है। तो दो तीन कीवर्ड्स आ गए। नोट्स बनाते वक्त जब भी आप बनाएं, और बनाने चाहिए ही भी, तो आपको ये कीवर्ड्स ही लिखने चाहिए। सेंटेंस तो आप जब चाहेंगे तब फ्रेम कर लेंगे, ठीक है। तो क्या कीवर्ड्स हो गए प्रिंसिपल के लिए बेटा? पहली बात, करंट कैरिंग कॉइल, मतलब जो कॉइल आप बना रहे हो, सपोज करिए ऐसे कॉइल है, इसमें करंट जानी जरूरी है बेटा। अगर इसके अंदर करंट नहीं है तो कोई टॉर्क नहीं लगेगा, तो करंट होनी आवश्यक है, करंट कैरिंग कॉइल। दूसरा मैग्नेटिक यूनिफॉर्म, और इसके लिए एक हमें ऐसा नॉर्थ साउथ या मैग्नेटिक फील्ड रखना पड़ेगा जहां पे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड हम बना पाए, बदले ना, ठीक है साहब। फिर क्या होगा, फिर इस पे टॉर्क लगेगा और टॉर्क इसको घुमाना शुरू कर देगा। ये हम समझ चुके हैं, ये इसका प्रिंसिपल है। तो दो बातें हमने सीखी कि Galvanometer क्या करता है, डिटेक्शन करंट है कि नहीं, मेजरमेंट कितनी है, अगर है तो कितनी है। लेकिन एक दुविधा, एक छोटी सी दिक्कत है कि ये स्मॉल करंट को ही मेजर करता है, इसलिए हमको इसकी मदद से आगे एमीटर भी बनाना पड़ेगा। पकड़ में आई बात? प्रिंसिपल, अगर हम किसी कॉइल को, करंट कैरिंग कॉइल को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो वो एक टॉर्क एक्सपीरियंस करेगा जिसकी वजह से वो घूमेगा। That is the principle. अब इसकी बात करते हैं कंस्ट्रक्शन की, उस डायग्राम की। तो चलिए हम लोग कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। तो बच्चों, कंस्ट्रक्शन के तौर पर कि Moving coil Galvanometer का कंस्ट्रक्शन क्या है वो मैं भी एक्सप्लेन करता हूं। उससे पहले एक बात और बता दूं कि इस Moving coil Galvanometer को हम लोग डेड बीट Galvanometer भी बोलते हैं। डेड बीट Galvanometer क्यों ऐसा बोला जाता है? क्योंकि जब हम इसको मेजरमेंट करते हैं तो उसका जो मार्कर होता है, जो मार्कर जो बताएगा रीडिंग, वो जैसे ही हम मेजर करते हैं ठक से जाके रुक जाता है। ऐसा नहीं होता कि यहां पहुंचा और ऐसे हिल रहा है। बीट कहते हैं ना, बीट परेड होती है, बीट, तो बीटिंग नहीं होती है, मतलब ये ऐसे ऐसे नहीं हिलता। जैसे ही हमने मेजरमेंट के लिए लगाया मार्कर, सट से जाके रुक गया यहां पर और फटाक से आपने रीडिंग ले ली। तो डेड बीट कोई बीटिंग नहीं है, एकदम खटाक से रुकता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं। क्यों होता है इसकी भी चर्चा करेंगे अभी जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ता जाएगा। तो इसको डेड बीट Galvanometer बोलते हैं। अब बात करते हैं हम लोग कंस्ट्रक्शन की।
पूरी तरह समझेंगे तो construction of moving coil galvanometer, ये जो कहानी है, ये कहानी क्या है, तो थोड़ा मैं डायग्राम बड़ा करता हूं और एक एक करके एक्सप्लेन करता हूं आपको कैसे सिचुएशन होनी चाहिए। तो, तो उम्मीद है कि ये डायग्राम बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको दिख रहा होगा। अब बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीजें लगी हुई हैं, क्या मसला क्या है। तो <laughs> देखिए क्या होता है, पहले तो बात करते हैं इस गाढ़ी वाली लाइन को, ये फ्रेम है, मैं भी सबको इसको हटाऊंगा, मैं लिख देता हूं दिस इज अ फ्रेम। और नॉर्मली हम लोग रेक्टेंगुलर फ्रेम लेते हैं, रेक्टेंगुलर फ्रेम लेते हैं, और ये नॉन मैग्नेटिक मटेरियल का होता है, ये भी लिख लो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल। कौन सा मटेरियल नॉर्मली यूज करेंगे इसके अंदर, तो हम लोग ब्रास यूज करते हैं। तो ये जो फ्रेम होता है, आप ऐसे समझें, ये लकड़ी का टुकड़ा ले लेता हूं मैं, ये एक फ्रेम है, अंदर से कटा हुआ रेक्टेंगुलर फ्रेम, ठोस नहीं है। अब इसी के ऊपर ये जो इंसुलेटेड कॉपर वायर्स, ये जो वायर्स हैं ये क्या है, इंसुलेटेड कॉपर वायर्स। तो ये कॉपर वायर्स हैं इंसुलेटेड, जो जिसके नंबर ऑफ टर्न्स काफी ज्यादा होते हैं। तो इसके ऊपर हम लोग इस, इसको रेक्टेंगुलर फ्रेम पकड़ा और इसके ऊपर घुमा घुमा के wiring copper insulated copper wire चढ़ा मारा, आप वो नंबर ऑफ टर्न्स खूब ज्यादा कर दिए। तो ये इंसुलेटेड कॉपर वायर्स है जो मैंने आपको बताया, इसके ऊपर लगे हुए हैं। इस फ्रेम के अंदर, ये जो फ्रेम लिया था हम लोगों ने नॉन मैग्नेटिक मटेरियल ब्रास का, इसके अंदर अगर ये रेक्टेंगुलर फ्रेम लिया गया है तो हम लोग सॉफ्ट आयरन कोर रखते हैं सिलिंड्रिकल शेप का। तो ये एल क्या है, तो एल है सॉफ्ट आयरन कोर कह सकते हैं। किस शेप का लिया इस समय, सिलिंड्रिकल। जरूरी नहीं कि सिलिंड्रिकल लें, लेकिन अगर आपने रेक्टेंगुलर फ्रेम लिया है तो सिलिंड्रिकल लेना होता है। क्यों लेते हैं? क्योंकि हम इस soft iron core core use करने की वजह से रेडियल फील्ड बना लेते हैं, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है अभी मैं आपको बताऊंगा, आप बिल्कुल नोट न लीजिए, अभी मैं बताऊंगा रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है। तो रेडियल मैग्नेटिक फील्ड और ये किन एक दो तरीकों से हम डेवलप करते हैं और क्या फायदा इसका होता है, तो अभी चर्चा करते हैं। अभी समझ लीजिए कि ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। अब इस, इसके बाद ये हमारा जो कॉयल है, देखिए P Q R S one, ये हमारा रेक्टेंगुलर कॉयल था P Q R S one, और वायरिंग लपेट दी, कॉयल हमारा एल है, मैंने निशान लगा ही दिया है। और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करने के लिए दो पोल्स हैं, नॉर्थ और साउथ। तो ये लिखने की जगह नहीं, आप समझ ही रहे होंगे। ये हमारे पास क्या है, दो मैग्नेटिक के लिए पोल्स हैं। इनको भी हम लोग जो इनको कट करते हैं ये शेप, ये शेप बड़ी प्रिसाइज तरीके से कॉन्केव शेप में कट करते हैं, जिससे कॉन्केव शेप में इसको कट करके और सॉफ्ट आयरन कोर को अंदर लगा के हम लोग रेडियल मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करते हैं। रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है लाइए समझ ही लेते हैं हम लोग, जिससे आप बात पकड़ पाए। तो देखिए रेडियल मैग्नेटिक फील्ड का मतलब क्या है, इसका जब टॉप व्यू देखेंगे आप तो टॉप व्यू में ये देखिए ये मैग्नेटिक फील्ड, इसको मैं लेता हूं, ये ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड आपने सपोज किया डेवलप किया है नॉर्थ और साउथ, ऐसे बना देते हैं। ये मान लीजिए नॉर्थ, ये टॉप व्यू दिख रहे हैं ऊपर से, साउथ। टॉप व्यू का मतलब क्या है भाई, अभी ऐसे देख रहे थे, अब पूरे सिस्टम को आपकी तरफ कर दिया, या आप आसमान में चले गए ऊपर से दिख रहे हैं तो बोलते हैं टॉप व्यू। तो आसमान में ना जाइए, मैं ही ऐसे कर देता हूं। तो आपको कैसे दिखेगा सिचुएशन, इस तरह का सॉफ्ट आयरन दिखेगा, उसके अंदर सपोज करिए ये मैंने कॉइल बना दिया, कॉइल का ऊपर भाई रेक्टेंगुलर कॉइल जब ऐसे करोगे तो यही तो हिस्सा दिखेगा केवल इतना, तो ये नीचे वाला कहां दिखेगा, तो ये दिखेगा। और यहां पर आप ऐसा समझ लीजिए कि ये कुछ ऐसे शेप का सॉफ्ट आयरन कोर आपको दिख रहा होगा। सॉफ्ट आयरन कोर को ऐसे इसके अंदर लगाते हैं जैसे कि आराम से ये मूव कर सके। इतना इस तरह होता है कि जब वो मूव करे तो सॉफ्ट आयरन कोर को टच ना करे। इसी के अंदर इसी के अंदर सिलेंडर लगा देते हैं, ये तो कटा हुआ है ना, इसमें तो भरा हुआ है, सिलेंडर लगा देते हैं, जब ये मूव करेगा तो सिलेंडर को टच नहीं करेगा। अब ये कहानी बन जाती है। अब इसमें होता क्या है, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड का मतलब क्या है, तो बच्चों देखिए रेडियल मैग्नेटिक फील्ड का मतलब क्या है। हम लोग ने जो मैग्नेट लिया, ये सब ये मैग्नेट है नॉर्थ साउथ, समझाने के लिए बता रहा हूं जिससे आप बिल्कुल पकड़ पाए बात। ये नॉर्थ और ये साउथ, और यहां पर हम लोगों ने सपोज करिए सॉफ्ट आयरन कोर का एक टुकड़ा है और ये इसके अंदर का रेक्टेंगुलर कॉइल आपको दिखाई पड़ रहा है। ये क्या है कि भाई ये रेक्टेंगुलर कॉइल ऐसे रखा था, जब आप टॉप व्यू देखते हैं, टॉप व्यू का मतलब या तो आप यहां से देखें ऊपर से, या मैं इसको ऐसे कर देता हूं कैमरे के सामने तो पकड़ पाएंगे। तो केवल ये ये रेक्टेंगुलर कॉइल है ना, तो रेक्टेंगुलर कॉइल ये दिख रहा है, और इसके अंदर जो सिलेंडर है, ऐसे गोल गोल सिलेंडर है, वो सिलेंडर ऐसे टॉप व्यू में दिख रहा है। तो ये जब ऐसे इसको बनाते हैं कि जब ये मूव करे रेक्टेंगुलर कॉइल तो इस सिलेंडर को टच नहीं करे। तो रेडियल फील्ड का मतलब क्या है कि ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो निकल रही हैं ये ऐसे मूव कर जाती हैं, और बाकी जो निकलेंगी देखिए ये अगर यहां से गई सीधे ले जानी चाहिए, तो अगर ऐसे गई तो ये ऐसे करके यहां से चली जाएगी। देखिए ये ऐसे करके ऐसे चली जाएगी। तीन लाइनें बनाई जिससे ज्यादा कचड़ पचड़ ना हो जाए। तो ये जो ये जो हमारा कॉइल है, उस कॉइल और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये वाला, बाकी तो उससे गया ही नहीं है, ये मैग्नेटिक फील्ड दोनों पैरेलल है।
समझ पा रहे हैं? जब ये कॉइल और मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल होते हैं, इसी को बोलते हैं रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। और इसका जो एरिया वेक्टर है भाई, एरिया वेक्टर कॉइल के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाएगा। एरिया वेक्टर की बात करूं तो वो इस फील्ड से कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री, क्योंकि फील्ड है इस समय ऐसे, बी सपोज करिए नॉर्थ से साउथ, और आपका कॉइल जो रखा है वो एरिया वेक्टर जो बना रहा है वो बना रहा है 90 डिग्री का एंगल हमेशा। अब ये जो सिचुएशन है, जब ये घूमेगा, देखिए इसको इस तरह सेटिंग जमाते हैं सॉफ्ट आयरन कोर, इसको कॉन्केविल स्ट्रक्चर में काट के, कि जब ये घूमता है तो घूमने के बाद भी जब देखिए मैं बताऊं जिससे आपको फंडा क्लियर हो जाए, ये देखिए मान लीजिए घूमा, भाई घूमेगा, घूम के मान लीजिए कुछ इस डायरेक्शन में पहुंचा कॉइल, ये देखिए यहां पे हॉरिजॉन्टली रखा था, यहां थोड़ा सा घुमा दिया, देख रहे हैं ना, इसकी जगह ऐसा चला गया है। तो अब ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मिलेगा, देखिएगा बाकी जो मैग्नेटिक फील्ड आ रही हैं उस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड ऐसे चली जाएंगी। तो हमेशा ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये पैरेलल टू दी कॉइल मिलेगी। ये कॉइल है ना, ये कॉइल है, देख रहे हैं? तो ऐसे रखी थी कॉइल, ऐसे थी मतलब आपकी तरफ, तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, जब ऐसे घूम गई तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे। हमेशा इस कॉइल का डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपको एकदम फंडा क्लियर होना चाहिए, फील होना चाहिए, इसलिए मैंने डायग्राम बनाया, एक्सप्लेनेशन ऐसा हो कि आप पकड़ लें कि यार सर बिल्कुल सही बता रहे हैं। तो ये जब चीज ऐसे घूमेगी तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे चलेगी, यानी हमेशा मैग्नेटिक फील्ड इस कॉइल के पैरेलल है, या इस कॉइल का एरिया वेक्टर इस मैग्नेटिक फील्ड से 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। ऐसी फील्ड को हम बोलते हैं रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। और इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, अभी मैं थोड़ा सा कैलकुलेशन करूंगा तो आप समझ जाएंगे कि जब जब ऐसे जाएगा टॉर्क, भाई जरूरत आप समझ ही जाइए, टॉर्क की बात करते थे ना बच्चों, N I A B sine alpha, ये टॉर्क आपने रेक्टेंगुलर में पढ़ा था। ये अल्फा क्या था, एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। अब यहां पर क्योंकि हमेशा ये 90 रहना, यहां अल्फा क्या है 90, आपको याद होगा थीटा क्या था, थीटा था, थीटा आपको जो बताया था प्रीवियस लेक्चर में, थीटा प्लस अल्फा होता था 90 degree. What is theta? Theta is the angle जो ये कॉइल बना रहा है मैग्नेटिक फील्ड से, इस समय जीरो बना रहा है, इस समय थीटा तो जीरो है। और अल्फा क्या था, जो एरिया वेक्टर बनाता था मैग्नेटिक फील्ड से, विच इज 90। समझ में आई बात? तो यहां पर अल्फा लिखने का मतलब है जो एरिया वेक्टर था, तो एरिया वेक्टर 90 है। अब इससे फायदा क्या मिला कि एन आई ए बी आपने लिखा और इसको लिखा साइन 90 डिग्री, हर कंडीशन में जब तक घूम, घूमेगा कॉइल, तो उससे फायदा क्या मिल गया कि आपके एक्सप्रेशन में, आपके एक्सप्रेशन में साइन अल्फा से छुट्टी मिल गई।
यानी और मैक्सिमम आपको टॉर्क मिल गया। तो दो फायदे हुए कि अब ये, ये जो एन आई ए बी, अब ध्यान से देखिए, एन है नंबर ऑफ टर्न्स जो कि फिक्स है, करंट आप जो फ्लो करा रहे हैं स्टेडी करंट है दो एम्पियर मान लीजिए, फिक्स हो गई, एरिया कॉइल का फिक्स है, मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म कर रखा है, यानी सब कुछ फिक्स है, तो टॉर्क भी फिक्स है। फिक्स होने का मतलब कांस्टेंट है, बदल नहीं रहा है। बस यही चाहिए था हमको। जब टॉर्क नहीं बदलेगा तो हमारी चीजें और सरल हो जाएंगी। ये होता है रेडियल फील्ड का मतलब। इसके आगे और चर्चा करेंगे, लेकिन अभी कंस्ट्रक्शन की बात कर रहे थे तो रेडियल फील्ड आ गया, तो मैंने कहा पूरा इसको रेडियल फील्ड को अच्छे से समझ लिया जाए और इसका फायदा भी समझ लिया जाए, तब मजा आएगा। ठीक है साहब, तो आगे की बात करते हैं, थोड़ी सी और बात रह गई है वो भी बात कर लेते हैं फटाफट। अब यहां पे हम लोग चर्चा कर रहे थे कंस्ट्रक्शन की, तो कई बातें हमने समझी थी। अब ये मैग्नेटिक फील्ड समझ गए, कॉन्केवियल स्ट्रक्चर होता है। इसके जो रेक्टेंगुलर कॉइल होती है इसके बॉटम में हम लोग एक हेयर स्प्रिंग लगा देते हैं। This is hair spring, hair spring. अब सोचेंगे हेयर स्प्रिंग क्या चीज होती है, तो देखिए ये जो स्प्रिंग होती है ना, बहुत ही सॉफ्ट टाइप की होती है, बिल्कुल मुलायम टाइप की होती है। स्प्रिंग बहुत तरह की होती है, आपकी साइकिल में स्प्रिंग लगी होती है, स्टैंड लगाते हैं। और ये स्प्रिंग रेल, रेल के डब्बे जो होते हैं शॉकर के रूप में लगी होती है पहियों के ऊपर, महाभयानक, आप खड़े भी हो जाएंगे तो हिलेंगे नहीं, डब्बा खड़ा होना पड़ेगा। इसी तरीके से एक बहुत ही हल्की, जिसका के बहुत कम होता है, बात करेंगे भी कैलकुलेशन में, स्प्रिंग कांस्टेंट बहुत कम होता है, तो वो बहुत हल्का सा उसमें आप दबाएंगे जरा सा तो फट से दब जाएगी। तो ये इसलिए लगाते हैं कि जब ये कॉइल घूमेगा तो स्प्रिंग, ऐसे स्प्रिंग लगा दी, जब कॉइल घूमेगा तो स्प्रिंग ऐठेगी, भाई ऐसे करी ऐठती चली गई। जैसे बच्चों की टॉय कार में आप चाबी भरते हैं तो स्प्रिंग ही तो लगी होती है, मतलब एक स्प्रिंग नुमा स्ट्रक्चर होता है, इसमें ऐठ जाता है वो, जैसे ही छोड़ते हैं बुर्र से ट्रेन या स्कूटर या कार जो भी है वो भागने लगती है। तो यही जो स्प्रिंग होती है, हल्की सी स्प्रिंग होती है जिससे कि वो रोक दे जाके, वरना ये घूमते ही रहेगा, भाई टॉर्क लग रहा है क्यों रुकेगा। तो ये स्प्रिंग का जो रिस्टोरिंग टॉर्क होता है वो इसको रोक देता है, तो कहीं जाके रुकेगा और सब समझ में आएगा रीडिंग क्या है। तो ये हेयर स्प्रिंग है, बहुत ही सॉफ्ट है, हल्का सा बस जब ऐठन आती है तो इसको रोकने का प्रयास करती है, जरूरी है रोकना। अब इस स्प्रिंग का अगला सिरा एस वन जाके टर्मिनल टी टू से मिलता है। ये टर्मिनल टी वन टी टू क्या है, जिसके बीच का हमको करंट चाहिए जिस सर्किट में, एक टी वन से जोड़ देना, एक टी टू से जोड़ देना तार, तभी तो सर्किट का करंट निकालोगे। और ये जो एम लिखा है ये एक कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर है जिसकी मदद से हम लोग लैंप और स्केल अरेंजमेंट से रीडिंग निकाल लेते हैं। और ऊपर देखिए एक हेड है और हेड में फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप लगी होती है। ये फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप क्यों होती है इसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे कि इस कॉइल को देखिए, इस कॉइल को ऊपर से बांधा जाता है, जैसे रोटेट करे तो ये रोटेट हो जाए साथ में, मतलब ये ऐठन आएगी थोड़ी इसमें, लेकिन वो ऐसी रहे कि दिक्कत ना हो। तो फॉस्फर ब्रॉन्ज की स्ट्रिप रहती है जिससे वो लटकी रहता है रेक्टेंगुलर फ्रेम और घूमता है ऐसे। तो ये बेसिकली इसका कंस्ट्रक्शन हो गया जो आपकी समझ में आया होगा। और पूरे सेटअप को नीचे लकड़ी पे देखिए टाइट कर देते हैं, ये स्क्रूज भी देते हैं इसके अंदर, जिससे हम लेवलिंग कर पाए। मान लो ऊपर नीचे है थोड़ा सा तो लेवल कर लो आराम से। और पूरे सेटअप को हम लोग कांच में रख लेते हैं, मतलब एक रेक्टेंगुलर केस में, जिससे बाहर से हवा हवा आए या बाहर से जो भी दिक्कतें हैं वो इसको दिक्कत ना दे पाए। तो ये पूरा केस में आ जाता है और आपका Moving coil Galvanometer तैयार हो जाता है। अब हम लोग बात करते हैं कि थ्योरी क्या है, वर्किंग क्या है, भाई कैसे काम करता है, किस लॉजिक पे। ठीक, तो रेडियल फील्ड समझ गए थे, अब हम लोग चलते हैं वर्किंग के ऊपर। तो आइए अब करते हैं वर्किंग की बात। तो बच्चों आगे बढ़ने से पहले हम ये भी देख लेते हैं बेटा कि ये जो स्प्रिंग लगाई थी, स्प्रिंग कहाँ थी? ये जो स्प्रिंग थी ये बेसिकली हमारे लिए, ये जो स्प्रिंग है ये हमारे बेसिकली हमारे लिए तीन काम करती है, ये भी दिमाग में रख लेने वाली बात है। एक तो मैंने बताया कि रिस्टोरिंग टॉर्क देना, यहां जगह थोड़ी कम पड़ रही है तो मैं छोटा लिखता हूं यहां पर। एक तो आपको क्या प्रोवाइड करेगा, रिस्टोरिंग टॉर्क। तो इसको थोड़ा छोटा करते हैं, कुछ लिखा जा रहा है ये, तो मैं इसको छोटा करूंगा फिर बड़ा करता हूं। तो क्या क्या बातें मिलेंगी इस स्प्रिंग से? एक तो मिलेगी रिस्टोरिंग टॉर्क। भाई जब ये कॉइल ऐठेगी, रोटेट करेगी तो रिस्टोरिंग दे देगी, भाई रोकेगी जाके। दूसरा क्या ऑफर करती है, क्या चीज है, स्प्रिंग जो दे रही है, हेयर स्प्रिंग। एयर स्प्रिंग हमको क्या ऑफर कर रही है, रिस्टोरिंग टॉर्क। दूसरा कनेक्शन स्टैब्लिश कर रही है, इस स्प्रिंग का कनेक्शन स्टैब्लिश कर रही है, टर्मिनल T2 से जुड़ा है ना, तो इस कनेक्शन दे रही है, मैं लिख देता हूं कीवर्ड, ठीक। तो कनेक्शन स्टैब्लिश कर रही है कॉइल का पूरे सर्किट में। तीसरा पॉइंट क्या है कि हमारा जो ये कॉइल है इसको इन पोजीशन रखती है, इन पोजीशन रखती है, हेल्प करती है कि उसी पोजीशन पे बना रहे, इन पोजीशन रखती है हमारा जो कॉइल है। तो बेसिकली तीन काम करेगी, एक तो रिस्टोरिंग टॉर्क देना जो बहुत ही प्रमुख काम है, इंपॉर्टेंट काम है। दूसरा कॉइल से कनेक्ट करने के बाद उसका एक कनेक्शन देती है, करंट वगैरह फ्लो कर सके। दूसरी बात, इस कॉइल को रोके रखती है अपनी जगह, भाई उसको सपोर्ट तो कर ही रही है नीचे ना, तो नीचे से भी एक सपोर्ट मिल गया उसको, वो सपोर्ट कर रही है। तो तीन काम करती है ये हमारी हेयर स्प्रिंग। तो इस बात को भी दिमाग में रखिए। अब आगे की चर्चा करते हैं कि वर्किंग की। तो वर्किंग के लिए मुझे थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूं इसको, और फिर आगे की बात करते हैं। देखिए यहां हम लोग पहुंच गए थे। अब यहां पर देखिए हम लोगों ने ये जो बात समझी थी, थोड़ा और बड़ा करूंगा, ये जो बात समझी थी यहां पर एन आई ए बी निकाल लिया था रेडियल वगैरह का चर्चा करते हुए कि ये हमारा टॉर्क मिलेगा। अब ये जो स्प्रिंग है, जो स्प्रिंग लगी हुई है, कॉइल है, कॉइल घूमेगा ऐसे, भाई ये कॉइल ऐसे लगा रखे तो ऐसे घूम गया, जब घूमेगा तो स्प्रिंग में ऐठन आएगी, तो स्प्रिंग में अगर ऐठन आती है तो अब मान लीजिए वो जो थीटा एंगल से ऊपर वाली जो स्ट्रिप है फॉस्फर ब्रॉन्ज वाली, वो घूमी तो वो ऐठन तो थीटा वही देगी जितना घूमेगी। क्या मैं बता रहा हूं, देखिए ये आपको दिखना भी चाहिए, नहीं आप कंफ्यूज ना कर जाएं। ये देखिए घूमने की कहानी कहाँ है, ये जो लगा हुआ ये फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप, तो जब ये कॉइल घूमेगा तो ये भी ऐसे घूमेगा, जब घूमेगा तो स्प्रिंग, स्प्रिंग में वो उतनी थीटा से ऐठन आ जाएगी। भाई पूरा कॉइल घूम, ये कॉइल घूम रहा है ना ऐसे, अब वो अगर ऐठन आ जाएगी तो मान लेते हैं कि वो एंग, थीटा एंगल से, थीटा एंगल से घूमा, और तो बेटा जैसा मैंने बताया कि जो थीटा था वो ट्विस्ट आ गया फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप में, उसी से स्प्रिंग भी घूम गई। तो मैं इसको लिख देता हूं थीटा इज दी ट्विस्ट, इतने से घूमा है। और जो स्प्रिंग है उसकी अपनी खासियत क्या है कि वो के टॉर्क प्रोड्यूस करती है जब ऐठन आती है ऑन पर यूनिट ट्विस्ट। जो ऐठन है अगर वो थीटा वन ले ले रेडियन में नाप रहे हैं तो वो हो जाएगा के। तो अगर वो थीटा घूमी है, एक पर होता है के टॉर्क जो स्प्रिंग दे रही है रिस्टोरिंग टॉर्क, अगर थीटा घूम गए तो रिस्टोरिंग टॉर्क क्या मिलेगा, तो रिस्टोरिंग टॉर्क इस समय मिल जाएगा, रिस्टोरिंग टॉर्क जो कि हमें ऑफर कौन कर रहा है, हेयर स्प्रिंग, उसकी वैल्यू हो जाएगी K theta in the case of twist of theta. अब ये दोनों चीजें जब बराबर होंगी तो ये जो फ्रेम था रेक्टेंगुलर, ये जो कॉयल था, ये घूम के घूमेगा, जो दोनों चीजें, भाई ये इधर बढ़ना चाह रहा है, स्प्रिंग उसको इधर ले जाना चाह रही है, तो कहीं ना कहीं जाके बैलेंस होगा तो ये रुक जाएगा। तो एट इक्विलिब्रियम या जहां रुका हुआ है वहां पर इन दोनों टॉर्क को हम बराबर कर देंगे और देखेंगे थीटा क्या मिलता है, तो उसको लिखेंगे K theta is equal to N I A B. अब देखिए कितनी बढ़िया बात आने जा रही है। अब यहां से एक तरफ आई रखो, थोड़ा और ऊपर लेके चलते हैं, जगह बना लेते हैं। अब यहां पर देखिए अगर मैं आई निकालने की बात करूं तो मैं क्या लिख सकता हूं, देखिए के एन A B into theta. अब ध्यान से देखिए इस ब्रैकेट वाले पोर्शन को, ये ब्रैकेट वाले पोर्शन में के क्या चीज है, के है स्प्रिंग कांस्टेंट कह लीजिए या पर यूनिट ट्विस्ट जितना टॉर्क ऑफर किया जा रहा है, वो तो स्प्रिंग की विशेषता वो थोड़ी चेंज होने वाली, उस तरह की स्प्रिंग लाए हम। एन है नंबर ऑफ टर्न्स, ये तो जो हजार, दो हजार, दस हजार, बीस हजार जितने भी रखे आपने वो टर्न्स फिक्स हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर कॉइल वो भी फिक्स है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड कर रखा है वो भी फिक्स है। अगर ये पूरी वैल्यू कांस्टेंट है, ये क्या हो गई पूरी वैल्यू कांस्टेंट। ये कहानी क्यों बताई, क्योंकि कांस्टेंट हो गई। इसको एक और कांस्टेंट से रिप्लेस कर देते हैं जी से, तो इसको लिख सकते हो अगर ये कांस्टेंट है तो यहां पर पहली बात तो कर सकते हो क्या, theta is proportional to I. अब सीधा लीनियर रिलेशनशिप आ गई कि जितनी करंट फ्लो करोगे उतनी ही थीटा घूमेगा, बात खत्म। अब स्केलिंग कर दो, सिंपल बात क्या आई, I is proportional to theta. तो मेजरमेंट करंट का करना है, ज्यादा करंट तो ज्यादा थीटा, कम करंट तो कम थीटा, बात खत्म हो जाती है, हमारा सेटअप तैयार है। तो यहां से आ जाता है I is proportional to theta, और G को हम लोग इससे रिप्लेस करते हैं, मतलब इसको हम लोग G से रिप्लेस करते हैं और इसको लिखते हैं G is equal to K N A B, और इसको बोलते हैं Galvanometer, Galvanometer कांस्टेंट। क्यों? क्योंकि एक, एक Galvanometer के लिए ये कांस्टेंट होता है, ना के बदलना, ना एन बदलना, ना ए बदलना, ना बी बदलना। और आपका पूरा सिस्टम Galvanometer कैसे काम करता है आपकी मुट्ठी में है। तो बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात करते हैं जो Galvanometer के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और आपको समझने के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए बात करते हैं कि important terms in galvanometer, moving coil galvanometer. पहली जो चर्चा होती होती डेड बीट Galvanometer बोलने का मतलब और कैसे अचीव कर रहे हैं। आपको मैंने बताया था कि डेड बीट का मतलब होता है जैसे ही Galvanometer को आप किसी सर्किट में लगाएंगे करंट का मेजरमेंट करने के लिए, आप उसका जो मार्कर है, उसकी जो रीडिंग है वो एट वंस तुरंत ले सकते हैं। वो ऐसा नहीं होता कि उसका जो मार्कर है वो मार्कर कहीं दिखे और हिलता रहे कि नहीं सेटल डाउन हो रहा है, रुक जाओ एक मिनट, जब ये रुक जाए तब रीडिंग लेना। एट वंस जैसे ही आप सर्किट में लगाते हैं खटाक से मार्कर जाके रुक जाता है, इसीलिए इसको बोलते हैं डेड बीट। कोई बीटिंग नहीं है, बीटिंग परेड भी होती है ना, तो कोई बीटिंग परेड नहीं इधर इधर चल रही, खट से जाके रुक जाएगा वो। तो ये डेड बीट Galvanometer का मतलब ये रहता है, जो Moving coil Galvanometer को बोलते भी हैं। अचीव कैसे करते हैं? तो अचीव पहला काम करते हैं हम लोग, जिस रेक्टेंगुलर फ्रेम के ऊपर हम तार लपेट रहे थे, इंसुलेटेड कॉपर वायर, ये जो फ्रेम होगा, जिस फ्रेम पे आप लपेटेंगे, ये कंडक्टिंग फ्रेम होना चाहिए।
तो हम लोगों ने यूज किया था, आपको याद होगा, ब्रास। तो ब्रास यूज करते हैं जो कि नॉन मैग्नेटिक है लेकिन कंडक्टिंग है। तो नॉन मैग्नेटिक है लेकिन वो कंडक्टिंग फ्रेम है, इसके ऊपर तार लपेट देते हैं। तो जैसे ही जब तार लपेट देते हैं इंसुलेटेड कॉपर वायर, और जब करंट फ्लो कराते हैं तो इसके अंदर बन जाती हैं एडी करंट्स, एडी करंट्स। और आपको मालूम है, अगर आपने एडी करंट्स के बारे में पढ़ रखा, वरना जब चैप्टर आएगा तो पढ़ाएंगे, वो एडी करंट्स इस फ्लो का विरोध करती हैं। एडी करंट्स का काम ही है फ्रिक्शन जनरेट कर देती हैं कि वो ना हो जो हो रहा है। तो ये एडी करंट्स जैसे ही बन जाएंगी तो जैसे ही मूव करेगा कॉइल वो उसका अपोज करेंगी। इस तरह से वो डेवलप होती है कि जो मूवमेंट है, जिस वजह से वो लेंज रूल के हिसाब से समझिए, जिस वजह से वो डेवलप हो रही है उसको विरोध करती है। तो जैसे ही घूम रहा है तो एडी करंट जब बनेगी तो उस घूमने वाली प्रवृत्ति को अपोज करेंगी। तो इससे फायदा क्या होगा कि घूमने की वजह से घूमा, एक तो हेयर स्प्रिंग लगी हुई है रिस्टोरिंग टॉर्क के लिए, दूसरा एडी करंट, और खटाक से जाके रोक देगा। तो ये हम अचीव करते हैं डेड बीट Galvanometer इस सिस्टम से। तो एक एक पॉइंट को पूरा एकदम क्रिस्टल क्लियर कर लीजिए सभी, तभी तो सुपर एक्सप्लेनेशन का मजा है करने में और पढ़ने में। तो ये काम हो गया डेड बीट Galvanometer का, कैसे हम अचीव करेंगे, क्या इसका मतलब है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर। बच्चों अभी बात करते हैं हम लोग कि रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या मतलब है, अभी आपको समझाया है, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। ये एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न है कि भाई ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड की क्या कहानी है। तो कहानी तो मैंने आपको बता दी, फिर से जल, जल्दी से रिपीट करते हैं कि जब ये हमने कॉइल लिया था, जब हमने ये मैग्नेटिक पोल्स लिए थे, तो आपने देखा था कि ये जो कॉइल है, ये सिलेंडर का शेप का सॉफ्ट आयरन, उसमें इस तरह का जो मैग्नेटिक फील्ड मिल रहा था, ये ये जो मैग्नेटिक फील्ड आपको दिख रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड और ये प्लेन, टॉप व्यू ना प्लेन आपको समझाया था, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है। तो ये हमेशा जब जैसे ही मोटेशन रोटेशन होगा, हमेशा ये इसके पैरेलल रहते हैं। Plane of coil, plane of coil और मैग्नेटिक फील्ड हमेशा पैरेलल रहते हैं, जिस भी डायरेक्शन में जाएगा पैरेलल रहेंगे। इसे बोलते हैं रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। अरे बोलते होंगे भाई फायदा क्या हुआ ये तो बताओ, तो फायदा बताते हैं आपको अभी। तो रेडियल मैग्नेटिक फील्ड मिल गया, रेडियल मिल गया, तो टॉर्क में आपको फायदा भी बताया था कि N I B A sine alpha, ये फॉर्मूला होता था टॉर्क का, और अल्फा एंगल था जो कॉइल है उसका एरिया वेक्टर का। आपको समझा चुके हैं कि एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो अल्फा यहां पर 90 डिग्री है, मतलब टॉर्क की वैल्यू हो जाएगी N I B A sine 90 degree. और साइन 90 डिग्री ऑलवेज, मतलब जैसे जैसे ये मूव करेगा हर जगह 90 बना रहेगा। बताया था, समझाया था आपको। तो ये टॉर्क की वैल्यू हाथ में आ गई एन आई बी ए, बाकी साइन 90 तो 1 होता है, बात खत्म हो गई। अब इससे फायदा क्या मिला? फायदा ये मिला कि देखिए एन है कांस्टेंट, कितने टर्न्स चढ़ाए हैं, बी है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड फिक्स कर रखा है, एरिया ऑफ द कॉइल वो भी कांस्टेंट है, एरिया ऑफ द कॉइल वो भी कांस्टेंट है। तो इस दशा से मैं ऐसे लिख देता हूं जिसे एकदम बढ़िया एन बी ए एक साथ और आई, ये पूरा चीज हो गया कांस्टेंट। पकड़ो मेरी बात, बिल्कुल आसानी से मजा आ जाएगा। तो यहां पर लिख पाओगे torque is proportional to I. Torque is proportional to I होने से क्या फायदा हुआ भाई? जितना टॉर्क, जितना करंट जावेगा उतना टॉर्क लगेगा। लीनियर रिलेशनशिप है, ये क्या है? लीनियर रिलेशन। अब लीनियर रिलेशन से फायदा क्या होता है कि जब आप थीटा की बात करते हैं डिफ्लेक्शन की, तो थीटा में और जो स्केलिंग कर रहे हैं, मार्किंग कितना करंट है, वो लीनियरली कर सकते हैं। लीनियरली करने का मतलब, लीनियरली करने का मतलब है कि सपोज करिए, मैं ये भी समझा दूं आपको, सपोज करिए ये स्केल लगाइए और यहां मार्कर मार्किंग करनी है आपको लीनियर, तो आप अगर बताते हैं जीरो से मान लीजिए यहां से स्टार्ट कर रहे हैं और आप बताते हैं कि साहब एक जब आ जावे मार्किंग में तो आप एक एम्पियर समझना, समझो। इसी तरह लीनियर अगर रिलेशनशिप है तो जब ये दो आएगा तो ये दो एम्पियर समझा जाएगा, और जब ये तीन आएगा तो फिर ये क्या समझा जाएगा, तीन एम्पियर। तो ये लीनियर है। अगर ये लीनियर नहीं होता, ये रिलेशनशिप इस तरह का नहीं होता, कहीं आई स्क्वायर वगैरह आ जाता तो ये जीरो और एक के बीच में हो सकता है एक एम्पियर देता, फिर इसको स्क्वायर पैटर्न में जाता, एक से दो में दो एम्पियर ना देता, फिर आपको आपको खाने छोटे बड़े करने पड़ जाते, तब वो रीडिंग आती। यहां पर क्या सबका समान खाना हो गया। समान खाना या समान मार्किंग कैस क्यों बना पाए? क्योंकि लीनियर रिलेशनशिप थी हमारे अंदर। जैसे स्केल होती है, पटरी, रूलर, दिख नहीं रही, नहीं मैं दिखाता अभी आपको, तो रूलर में मार्किंग होती है एक मिलीमीटर दो मिलीमीटर। तो बेसिकली जो एक मिलीमीटर दो मिलीमीटर के बीच का जो डिफरेंस है वो तो फिक्स रहता है ना, तो लीनियर रिलेशनशिप बहुत आसान हो जाती है हमारे लिए। तो ये लीनियर रिलेशनशिप हमको ऑफर करती है और ये हमको जाके फायदा मिलता है कि हम इसकी जो स्केल है बहुत शानदार तरीके से बना देते हैं। बात समझ में आ रही है? अब बढ़िया है। अब भाई ये बताओ कि फायदा समझ गए, ये समझ गए, बनाए कैसे हम लोग रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। तो मैंने आपको बताया था कि ये यहां पर इस कॉइल के अंदर, ये जो कॉइल था, इस कॉइल के अंदर सिलेंडर रख देते हैं ऐसे सॉफ्ट आयरन का। तो ये सॉफ्ट आयरन का हमें सिलेंडर प्लेस करना पड़ता है, वो भी इस तरीके से रेक्टेंगुलर कॉइल में, कि जब कॉइल घूमे तो सिलेंडर से टकराए ना, पहली बात। दूसरी, हमारा ये जो हम काट के ये जो निकाल रहे हैं चुंबक से, पोल डेवलप कर रहे हैं, इसका शेप कॉन्केव होता है। इस तरीके से शेप हम कॉन्केव काट के निकालते हैं कि हमारा रिजल्ट रेडियल मैग्नेटिक फील्ड आवे। तो इसके भी ध्यान रखा जाता है। तो दो बातों से आप रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं, एक तो सिलेंडर सॉफ्ट आयरन कोर रखने की वजह से, दूसरा यहां पर कॉन्केव तरीके से कट करने पर। तो ये दोनों बातों से आप बहुत ही शानदार रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं और वो उसका फायदा क्या मिलता है और बेसिकली अंत में फायदा क्या मिलता है, पूरी बात हम लोगों ने बढ़िया समझ ली। अब इसके बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री। तो बच्चों आगे की बात करते हैं कि जो सस्पेंशन फाइबर होता है उसकी क्या खास प्रॉपर्टी होती है। सस्पेंशन फाइबर क्या भाई, जिससे लटकाया था ना ऊपर ये पूरा कॉइल, जिससे ऐसे ये कॉइल पूरा जो लटका था, ये कॉइल नीचे तो लगी थी हेयर स्प्रिंग ऐसे समझ लीजिए, और ऊपर हेड में, इस हेड में आपने देखा था जिससे ये लटका था, तो ये जो लटका हुआ हिस्सा था सस्पेंशन फाइबर, वो फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप ली थी। तो उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, उसके बाद टूटे वूटे ना भाई, मुड़े वुड़े ना जल्दी। दूसरा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए, तभी सर्किट कंप्लीट होगा। रस्टलेस विद टाइम, समय जैसे जैसे बीते तो उसमें मोर्चा ना लग जाए, रस्ट ना लग जाए, लोहे में लग जाता है जैसे, तो वो नहीं लगना चाहिए। टेम्परेचर कोफिशिएंट कम होना चाहिए, टेम्परेचर बढ़ने के साथ ऐसा ना हो कि वो खुद ही लंबा चौड़ा होने लगे, सब सिस्टम फिर दिक्कत में आ जाएगा। तो टेम्परेचर कोफिशिएंट कम होगा तो टेम्परेचर बढ़ने पर भी उसका, उसकी डायमेंशन, उसकी हरकतों में कोई फर्क नहीं आएगा। फिर रिस्टोरिंग जो टॉर्क होता है, भाई ये जब घूमता है तो रिस्टोरिंग टॉर्क की वैल्यू काफी कम होनी चाहिए, ज्यादा होगी तो घूमने में दिक्कत पैदा कर देगा। तो restoring torque per unit twist हमारा शुड बी स्मॉल। तो ये प्रॉपर्टीज क्या है जो फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप हम लटका रहे थे उसमें क्या काम करता है, तो ये भी बात क्लियर हो जाती है। अब करते हैं अगली बात। तो अब अगला एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है सेंसिटिविटी ऑफ Galvanometer. तो सेंसिटिविटी Galvanometer की दो तरीके से बताई जाती है, एक तो होती है करंट सेंसिटिविटी, दूसरी होती है वोल्टेज सेंसिटिविटी। तो पहली बात हम लोग करेंगे, ये तो मैंने जनरल फॉर्मूला लिखा है जो उन्होंने निकाला था Galvanometer के कॉन्टेक्स्ट में। तो पहली बात करते हैं इसमें पॉइंट नंबर ए कर दीजिए या वन कर दीजिए ऐसे, और मैं बात करूंगा करंट सेंसिटिविटी। तो ये बड़ी छोटी सी बात है। करंट सेंसिटिविटी का मतलब है जिसे नॉर्मली हम लोग आईएस से दिखाते हैं, कितना एंगल, कितना डिफ्लेक्शन हुआ है per unit of current. This is known as a current sensitivity. बड़ी आसान सी बात है कि भाई आई जो एक एम्पियर, अगर एसआई सिस्टम की बात करें तो एक एम्पियर पे कितना डिफ्लेक्शन है, उसे बोलते हैं करंट सेंसिटिविटी। इस फॉर्मूले में वैल्यू अगर पुट कर दी जाए, यानी मैं आईएस निकालने की इच्छा अगर रखता हूं तो थीटा यहां से निकाल लो, तो थीटा क्या हो जाएगा बेटा, एन बी ए इंटू आई और अपॉन के। तो ये तो हो गई थीटा की वैल्यू, और फिर आई से कर दोगे डिवाइड। देख रहे हो, अब ये आई आई हो गया कैंसिल, वैल्यू आ गई एन बी ए अपॉन के। ये हमारी क्या है, ये करंट सेंसिटिविटी है। यहां पे आप देखें तो सारी चीजें लगभग फिक्स्ड हैं, लगभग क्या फिक्स्ड ही हैं, N fixed, B fixed, A fixed, K fixed. तो कुछ बदलने वाला इसमें नहीं है। बनाते वक्त बदलाव कर सकते हैं, जब हम मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Galvanometer कर रहे हैं तब आप स्प्रिंग चूज कर सकते हैं, मैग्नेटिक फील्ड चूज कर सकते हैं और उसका एरिया चूज करते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स। लेकिन एक बार बना दिया, बना के सप्लाई कर दी कि लो भाई इससे नापना, तो उसके बाद इन चीजों में तब्दीली संभव नहीं है। इसी तरीके से बात करते हैं इसके सेकंड पॉइंट की, जहां हम वोल्टेज सेंसिटिविटी की बात करते हैं। तो वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या है बेटा, बहुत ही आसान, देखिए कुछ लॉजिक लगाओ काम खत्म। वोल्टेज सेंसिटिविटी का मतलब वीएस कितना थीटा कितने वोल्टेज पर, per unit theta, theta per unit voltage. तो कितना वोल्ट पर, एक वोल्ट पर कितना डिफ्लेक्शन, बात खत्म। अब इसको थोड़ा सा और हम लेके चलें तो ये जो वोल्टेज है, वोल्टेज होता है आई इंटू आर के बराबर। तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर करते हैं हम लोग, और यहां वैल्यू लिखी जा सकती है Vs is equal to theta upon I into R, क्योंकि हम जानते हैं कि V is equal to I R होता है ओम्स लॉ से, तो I इंटू आर लिख दो। अब यहां पर क्या करो, थीटा अपॉन आई की वैल्यू ऊपर से निकाल लो। ऊपर से निकालने का मतलब ये देखिए है ना, ये यहां से, तो यहां से अगर आप निकालेंगे थीटा अपॉन आई, तो थीटा अपॉन आई का मतलब क्या हो जाएगा, वन अपॉन आर कर लेते हैं बाहर, और थीटा अपॉन आई की वैल्यू हो जाएगी एन बी ए अपॉन के।
देख पा रहे हैं। और एनबीए अपॉन के क्या चीज थी, ये तो साहब ये हमारी थी करंट सेंसिटिविटी। तो क्या हम वीएस को लिख सकते हैं कि करंट सेंसिटिविटी अपॉन आर? बिल्कुल लिख सकते हैं। और ये रिलेशनशिप भी हमारे हाथ में आ गई। देखिए, तो ये बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न रहता है और आपके दिमाग में रहना चाहिए कि करंट सेंसिटिविटी क्या होती है, जो चर्चा की गई यहां पर। वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है उसकी भी चर्चा की गई। फॉर्मूला निकाला, अगर पूछे न्यूमेरिकल में तो इस फॉर्मूले में फीड करके आप एनबीए अपॉन के, और अगर वोल्टेज सेंसिटिविटी पूछे तो उसका फॉर्मूला भी था हमारा NBA A upon K upon R या IS upon are से आप करंट सेंसिटिविटी निकाल सकते हैं, वोल्टेज सेंसिटिविटी निकाल सकते हैं। तो करंट सेंसिटिविटी और वोल्टेज सेंसिटिविटी आनी चाहिए एग्जामिनेशन के लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं कि सेंस, अब मुद्दे की बात कि भाई सेंसिटिविटी निकाली निकाली बढ़िया किया, लेकिन सेंसिटिविटी है क्या चीज और कैसे हम सेंसिटिविटी बढ़ा सकते हैं। तो देखिए, मैं ये लेक्चर इसलिए आपको दे रहा हूं कि आप फील कर पाए कि भाई मुद्दा क्या है। तो देखिए, सेंसिटिविटी समझाता हूं आपको। देखिए, सेंसिटिविटी का मुद्दा यह है कि what is the meaning of sensitivity. मजाक के तौर पे बात करूंगा तो आप ये समझ लीजिए कि अगर मेरे कान अमेठो तो मैं इतना चिल्ला रहा हूं, और किसी पांच साल के बच्चे का इतना ही कान अमेठो आ बहुत तेज चिल्लाएगा, तो वो ज्यादा सेंसिटिव है इस कान अमेठी के कारण। तो मजाक के तौर पे दिमाग पे फिट हो जाए आपके। अब बात करते हैं साइंटिफिक। मान लीजिए कि स्केल लिया हमने, सपोज करो कि स्केल लिया। अब अगर, अगर हमने करंट सेंसिटिविटी की बात कर रहे हैं समझाने के लिए, एक एम्पियर करंट नापने जा रहे हैं और उसके बीच में जो मार्कर है, ये समझ लीजिए जीरो की स्थिति है, और जब एक एम्पियर देता है तो मार्कर यहां तक चला आता है एक एम्पियर करंट को नापने में, ठीक। और एक दूसरा स्केल हमारे पास है जहां पर जीरो के वक्त तो जीरो है, लेकिन एक उसका जो मार्कर, मतलब ऐसे ऐसे समझ लीजिए निडल होगी, ऐसे ऐसे समझ लो आप समझने के लिए आसानी से, तो ये जीरो पर रहती है जब कोई करंट नहीं है। लेकिन जैसे ही आप इसकी करंट सेंसिटिविटी देखिए क्या है, जैसे ही आपने करंट दी, ये ये हिला मार्कर, लेकिन बहुत पिच्चू हिला। पिच्चू हिलने का मतलब है कि एक एम्पियर इसने यहीं पर दे दी करंट, यानी मार्कर कहां तक गया, यहां तक गया। इसका मार्कर कहां तक गया, यहां तक गया। समझाने के लिए बता रहा हूं। अब इससे फायदा क्या हुआ हमें, इसकी सेंसिटिविटी ज्यादा है, एक एम्पियर के लिए खूब डिफ्लेक्शन किया है। इससे फायदा क्या मिला, इससे फायदा यह मिला कि हमारा देखिए आधा एम्पियर यहां मिल गया और 0.25 एम्पियर यहां मिल गया। और भी कानून लगाएं तो 0.1 एम्पियर यहां मिल गया। अब इसमें मैं बताऊं कि 0.1 एम्पियर नापो तो ये तो पिचर पिचर समझ ही में नहीं आएगा कि कहां, ये तो घुस जाएंगे खाने एक दूसरे में। तो इस वाले में 0.1 एम्पियर बहुत ही सुंदर तरीके से नाप लोगे। इसका 1/10 जो कि बड़ा था यहां कहीं आ जाएगा, एकदम साफ दिख रहा है 1/10 देखिए, और इसका 1/10 जाओगे तो चपक जाएगा, निकाल ही नहीं पाओगे। तो अगर इसकी सेंसिटिविटी ज्यादा है, मैं फायदा गिना रहा हूं जिससे आपको मजा आए पढ़ने में, अगर सेंसिटिविटी ज्यादा है Galvanometer की तो हमारे लिए बेनिफिशियल है कि we can measure small amounts also. Small amount जिसकी भी सेंसिटिविटी ज्यादा है उसके बारीक से बारीक रीडिंग नाप सकेंगे, तो हमारे लिए अच्छी डिवाइस हो जाएगी कि भाई छोटी 0.1 एम्पियर की करंट है तो भी नाप ले रहे हैं। समझाने के लिए बता रहा हूं मुद्दा की बात। यहां पर नहीं नाप पाएंगे क्योंकि इसकी सेंसिटिविटी, इसकी सेंसिटिविटी कम थी, कम थी तो ये कम हिल रहा था। आप इसमें 0.1 या 0.01 तो सोच ही नहीं सकते हैं इसके अंदर। तो that is the benefit of sensitivity. तो ये सिंपल पढ़ा देने में मजा नहीं आएगा, आप फील करो कि भाई इससे ये फायदा मिल रहा हमको, तब देखिए क्या कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। अब हम ये समझ गए कि जो Galvanometer अपने हाथ लगा है, जो Galvanometer या Moving coil Galvanometer हम बना रहे हैं, उसकी सेंसिटिविटी बढ़ाने से हमको फायदा है। तो सवाल खड़ा हुआ बढ़ाएं कैसे? अब बात करेंगे हम लोग कि how to increase the sensitivity of galvanometer. अब आएगा मजा, आइए देखते हैं। तो बच्चों आगे समझते हैं हम लोग कि conditions for a sensitive galvanometer, हम क्या-क्या चीजें करके सेंसिटिविटी बढ़ा सकते हैं। फॉर्मूला हमारे पास इन जनरल जो था, थीटा, थीटा ही तो बढ़ाना है, डिफ्लेक्शन ज्यादा हो कम करंट पर, और ये थीटा आई की कहानी, ये खेल है। इस खेल में हमको ऐसी सेटिंग जमानी है कि सेंसिटिविटी बढ़ जावे। तो कैसे बढ़ा सकते हैं? पहला पॉइंट एन के लिए मैं अगर ए लिख दूं तो एन को अगर आप बढ़ा दो तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। बी, अगर मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा दो तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। सी, एरिया ऑफ कॉइल बढ़ा दो तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। डी, जो हमारा restoring torque per unit length per unit deflection था, ट्विस्ट था, उसको घटा दें, नीचे है ना डिनोमिनेटर में, तो हमारी सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। क्या हम ऐसी चीजें आसानी से कर सकते हैं? आंसर है शायद नहीं। देखिए एक लिमिट के बाद एक लिमिट के बाद नहीं कर सकते। एन की बात करें तो एन क्या था, जो कॉइल लिया है उस पे कितने बार आपने इस इंसुलेटेड कॉपर वायर चढ़ाया है। अगर एन को बहुत ज्यादा कर देंगे आप तो ये कॉइल काफी भारी और बल्कि हो जाएगा।
अगर ये भारी और बल्कि हो जाएगा तो यूज नहीं कर पाएंगे, मैनेज नहीं कर पाएंगे आप। भाई एन बढ़ाते जा रहे हैं, ऐसी की तैसी, भाई बढ़ाना है Galvanometer बढ़ाते जाओ तो बढ़ाते जाओ तो वो चीज काफी वजनी और भारी और बल्कि हो जाएगी, जिससे आप यूज नहीं कर पाएंगे। तो beyond certain limit we can not move ahead, यानी एक लिमिट तक तो बढ़ा सकते हैं, उसके बाद नहीं। बी की बात करते हैं तो जो मैग्नेटिक फील्ड उस Galvanometer में लगाते हैं वो हम स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड लगा सकते हैं, उसको लगा दीजिए जो भी आप डेवलप कर पा रहे हैं, जो भी मैग्नेट आपने लगाया है वो स्ट्रॉन्ग मैग्नेट आप लगा के इसके डिफ्लेक्शन को बढ़ा सकते हैं। एरिया की बात करते हैं, एरिया इसी, आप फिर वही कहानी, भाई एरिया क्या था, जो आपका कॉयल था उसका एरिया था। इस कॉयल को अगर आप बड़ा कर देंगे एरिया, तो एरिया बड़ा करेंगे, Galvanometer के अंदर ही है तो Galvanometer भी बड़ा हो जाएगा, फिर उसको होल्ड करने के लिए थोड़ा और मजबूत चीजें लगानी पड़ेंगी, फिर वही बल्कि मैनेजेबल नहीं रहेगा, अनमैनेजेबल हो जाएगा। तो ये भी बियॉन्ड सर्टेन लिमिट नहीं किया जा सकता है। दूसरी बात करते हैं, ये जो कांस्टेंट है हमारे पास, ये कांस्टेंट देखिए आपको याद होगा कि जब हमने कॉयल लगाई थी तो एक तो स्प्रिंग नीचे लगी हुई थी और दूसरा एक स्ट्रिप लगी थी जो कि फॉस्फर ब्रॉन्ज की स्ट्रिप थी। ये आप हम लोग बात कर चुके हैं, स्ट्रिप थी। तो ये जो फॉस्फर ब्रॉन्ज मटेरियल होता है उसके लिए के काफी कम होता है, के कम होता है, इसीलिए फॉस्फर ब्रॉन्ज की स्ट्रिप लगाते हैं और इसका भी के कम रखते हैं, जिससे ओवरऑल जो इंपैक्ट है वो कम से कम रहे और उस वजह से हमारा थीटा ज्यादा हो। तो ये बात आपसे पूछी जाती है कि how to increase the sensitivity of galvanometer, ये भी पूछा जा सकता है, what is the meaning of sensitivity of a galvanometer, या करंट सेंसिटिविटी या वोल्टेज सेंसिटिविटी की बात भी की जा सकती है। तो ये मिक्सचर है, ये थोड़ा समझ में आना चाहिए। तो सेंसिटिविटी के लिए जो हमारे चार खिलाड़ी थे, वो चार खिलाड़ी कितना रोल अदा कर सकते हैं वो हमने समझा। तो एक लिमिट तक ये सारी चीजें जो आप बता रहे हैं इस समय, ये सारी चीजें Galvanometer बनाते वक्त आप कर सकते हैं, बना के देने के बाद बाहर से नहीं कर पाएंगे कुछ आप। तो मैन्युफैक्चरिंग सेंसिटिविटी की पहले ही डिसाइड हो जाती है कैसे कैसे क्या क्या चीज लगानी है। तो ये सब सेंसिटिविटी की बात हो जाती है। ये पूरी तरह Galvanometer हम लोग ने समझ लिया है, मूविंग कॉइल। अब इसमें जो दूसरा पार्ट आता है, जो बच्चे जिसको लेके थोड़ा सा परेशानी भी महसूस करते हैं कि सर हम लोग Galvanometer स्मॉल करंट्स मेजर करता है, लेकिन Galvanometer को हम लोग एमीटर में भी चेंज कर सकते हैं जो बड़ी करंट मेजर कर सके, Galvanometer को वोल्ट मीटर में चेंज कर सकते हैं जो पोटेंशियल डिफरेंस नाप सके। तो ये भी इसके फायदे हैं और हम ये देखते हैं कि how to convert या conversion of galvanometer into ammeter या conversion of galvanometer into volt meter. बहुत ही सरल है, छोटा सा बताऊंगा और काम खत्म हो जाएगा। आइए देखते हैं।